जी तो आज हैं दुनिया के सबसे सस्ते 4K camera का टेस्क करने वाले हैं जिसमें आपको photography और वीडियोग्राफी दोनों के feature इसके अंदर मिल जाते हैं जो beginner जो कम से कम budget के अंदर वह hybrid camera बाई करना चाहते हैं जिसमें वह photography, still photography और वीडियोग्राफी कर सकें तो आंखें बंद करके वह यह वाला camera जो है वह बाई कर सकते हैं जिस Canon 200D Mark 2 का पुराना वर्जन 200D जो के हर beginner photographer वीडियोग्राफर ने यूज किया है यह उसका जो है next version है जिस आज हम Canon 200D के हर-र फीचर का टेस्ट करने वाले हैं वीडियोग्राफी के जितने फीचर है और प्सक कारी वीडियोगाफ्य के इसका जा नबंश की पूर्ण बचैनल सेर नबर आपकी मेरिक यह पर इसको ने उसका लुकॉट रहाए वीडियोग्राफी का टेस्ट करेंगगे उशКА काशनल पर चोकी सेटिय को पांच भीश में पर आपको के वीडियो निल्सेंवागे तो है आपने शूटिंग सेटिंग में आए पहले नबर पर आपने इमर्ज क्यालिटि को लाज पे रख लेना इसके बाद यहां पर कोई च्छेटिंग नी आपने यहां पर तीसरे नबर वाले पर आके आपने यहां पर दोनों पर रख सकते हैं इसको पिक्टर स्टाइल को आप यहां पर तोड़ी शापनेस और जो है इसके इलावा इसका थोड़ी सैचुरेशन को आप बढ़ा लें तो इसके लावा इसका लाइव व्यू शूटिंग जैसको आप अनेबल कर लें इसके बाद आप आटो फोकस अपरेशन को यहां पर नैचरल लाइट जो हमें वेलेबल है तो यहां पर हमने सबसे पहले इस कैमरे के बलर एंड बुके को टेस्ट करने की ट्राई की है यहां पर अगर देखा जाए इस कैमरे का बलर एंड बुके इतना ज्यादा आउटस्टेंडिंग नहीं है आपको एक नॉर्मल ब थरन पिक्टर मिलता है तो यह दूसरे नहीं हम बात कर लेते हैं इसके आटोफोकस की आटोफोकस ट्राई करने के लिए ऐगया को ट्रैक में हमनें किन आप निकल कराई है हमने लाइव मूड के ओपर जा सारी फोटोग्राफी की है कोई भी हमने जब वीव फांडर के अंदर फोटोग्राफी नहीं की इससे यह पता चलता है इसका आटो फोकस काफी अच्छा है काफी फास्ट है क्यूंकि डूल पिक्सल आटो फोकस जो इसके अ जो के आपको चैनन के अक्सर फुल-फ्रेम कैमरा के अंदर देखने को मिलती है तो यहां पर पिक्चर क्वालटी काफी अच्छी है जिसको आप जो है काफी अच्छे से एड़िट कर सकते हैं इसके बाद जो अगर आप प्रिंट करते हैं तो फिर भी आपको क्वालटी कि गुणकी देखिने को मिलती है जिते यहाँ पर चुड़ इंडोर शूट है से सब्सक्सां ह Нए जे इसके अड़े यह पास पुर्माँ के डिला geb vê-षिति भीन पर यह यहाँ पर नहीं पर लोगता है जो ह eccentric यह भी इसके भी दरम्यान है यह भी इसके उपर नहीं चलती। तो अब जो है क्या हुआ कि हम इससे इंडूर शूट किसी भी तरीके से नहीं कर सकते। अब हम क्या करेंगे इससे आपको इंडूर शूट करके जहां वो दिखाएंगे यहां पर हमारे पास यह लाइट यहां पर यूज नहीं कर सकते हैं अगर आपने भी यह कैमरा पाय करना है तो आपने भी लादमी ध्यान रखना है कि इसकी जो फ्लैश है और फ्लैश है जो न्यू टिकनालोजी की आई है वो महंगी फ्लैश है आपकी पुरानी फ्लैश जो है ट्रिगर इसके साथ नहीं चलेंगे यहां पर इंडोर स्टूडियो के अंदर हमने इस कैमरे के आई-एसो रेंज को टेस्क करने की ट्राइए किया है यहां पर फ्लैश लाइट कोई भी अवेलेबल नहीं है जो नैचरल लाइट है जो स्टील लाइट है वही जो रूम होती है वही लाइट यहां पर हमने तकरीबन जितने भी आज कर कैमरे आ रहे हैं वह आट सो यहां फ़ी चोटा है इस वज़ए से में चार सो रखने पर भी हलकी हलकी ज़ा ग्रेंड देखने को मिल रहे हैं तो यहां पर दूसरी पिक्टिर अगर हम देखें तो यहां पर 50 एम लेंज यूज किया है जिसके अं पीचे ले जाते हैं और आप आएसो को बढ़ा लेते हैं तो आपको फोड़ी शेक शेक देखने को मिलती है जैसा कि यह पिक्चर है यह थोड़ी तोड़ी शेक लग रही है और थोड़ी सी इसके अंदर ग्रेंज भी बहुत ज्यादा है यानि कि आईसो अगर आप बढ़ा लाइट नजर आ रही है बेबी लाइट यह जो है हमने चला के फेस के ओपर डाली है जिससे थोड़ा सा फेस आप देखें गलो हुआ है लेकिन इतना ज्यादा गलो नहीं हुआ तो यहां पर अगर आप देखें इसकी हाइलेट शेड़ूस के अंदर डेटेल देखें तो ड लाइट के अंदर अगर आप फ्लेश लाइट नहीं यूज़ करते तो आपको जो है जल्ड नहीं मिलने वाला यहां पर हमने एक दो फुल पिचर बना कर टेस्क करने की ट्राइग किया है तो यहां पर इसका लाइव मूड काफी ठीक है यानि के अच्छा है लेकिन यहां प लाइट के अंदर कॉालिटी इतनी ज्यादा देखने को नहीं मिलती यह वाली पिक्चर अगर आप देखें इसको जगर आप जूम करते हैं तो यहां पर यह प्रिक्चर जो है 100 के उपर यानि के ऑपर यहां के सो श्यूद्र स्पीड के उपर भी शेक लग रही है इसके अं ios tering कर दो यहां पर यहां पर जो क्रैंड जो के विडियों मूड कर डाले है पिर आपने आज़ाना इसके लिए मेंडिया कहीं ने आना है पहले नंबर पर अपने जो आपने एस it को लादम니 आने बल कर इसके लाब आई डिटेक्शन को आपने लाजमी ओन कर लेना है तो यहां पर इसकी वीडियो क्वालिटी को डिटेल में टेस्ट करने के लिए हमने जैसे सिनमेटिक फैशन फिल्म शूट की है आउट्डोर में इंडोर में भी नाइट में भी तेनों जगापर हमने टेस्ट करने की ट्राय की है तो यहां पर यहन पर हमने लिए हमने सारे ऐचोंडी के ऊपर 60 फ्रेम के उपो शूट की है आगे जो है यह इसके BTS हैं आगे जो मैं आपको फैशन फिल्म दिखाऊंगा के बनकी आपको किस तरीक एक result मिलेगा अगर आप किस तरीक वीडियो को ऐरेट करते हैं वो भी आपको यहां पर समझ लग जाएगी तो यहां पर outdoor की जितनी भी shooting है वो सारी हमने गिंबल के साथ किया है लेकिन यहां पर अगर देखा जाए इंडोर की और night की वो समने सारी सारी हैंड के साथ जो है वो शूट की है तो यहां पर outdoor के लिदर gimbal के साथ कफी अच्छी quality हमें देखने को मिली है यहां पर focus sharpness color tune इसके स्टेबलेसिंट बहुत अच्छी है आप गिंबल पर यूज़ करते हैं तो बहुत अच्छा रहेगा आपके लिए अगर आजाएं इंडोर के ओपर इंडोर सारी हमने हैंड से शूट किया है यहां पर भी हमें क्वालिटी काफी अच्छी देखने को मिली है हमने आई एस भी क्वालिटी काफी अच्छी है यानि के वीडियो के अंदर यह कैमरा ज्यादा अच्छा परफॉर्म करता है फोटो के निस्बत इसके लावा जो नाइट में हमने सारी बनाई है उसके अंदर भी हमें हर चीज जो है परफेक्ट मिली है यानि कि अगर आप देखें एच्टी अगर चीज़ कारी आप देखें एच्टी कि झांगा जाओें पट लावा जाणे है गीज़ के वीडि़ एंदाखें पर चीज़ के करता है, यानि कि अखें टेखें वीडियो घच्टी कि अगे है उसके च्टीब Tibra चिखें परफें पर फियादाएं पर टायखें कि प्रॉट यहां पर जुब के लिए के यहां पर चाहिए एंडर इमार्क 2 की व्लॉगिंग का टैस्स कर रहे हैं और आप देखेंगे इसकी इस चीप इसेपशन कैसी है मैं चल गप लोग को दिखा रहा हूं इसके बाद यहां पर इसको बार इसको लिए और इसकी आटरा बे आटो के ऊपर बिल्कुल जो है मैनुल सेटिंग नहीं कि आटो और इसका अपना माइक यूज कर रहा हूं तो आप लोगों को बिल्कुल समझ आजागी कि आप व्लॉगिं के लिए से यूज करना चाहती है कि नहीं कर दिखा रहा हूं यह सारी चीजे आप यहां पर नोट कर स और आप देखें आपको कलर टून कैसे मिलें सारी चीजे परफेक्ट आरी है कि नहीं आरी है और यहांपर मैं हैंड में पकड़के इसको बना रहा हूं किसी उसके ओपर मैंने ट्राइपोर के नहीं लगाया और जो इसकी के माइक्रोफोन की है तो आपको लाजमी आइडिय हो जाएगा आप इसकी विलॉगिंग के लिए यूज़ करेंगे या नहीं जी यहांपर जो है कैनन 200D Mark 2 का हम टेस्ट कर रहे हैं नाइट के अंदर विलॉगिंग का टेस्ट कर रहे हैं यहांपर यहांपर फूल नाइट है और अवेलिबल लाइट उसके अंदर हम यह सारा क क्वार्टी जो है वो देख सकते हैं जिस तरह की की आ रही है यहांपर कैनन 200D Mark 2 का हम 4K वीडियो का 30fps के ऊपर जो टेस्ट करें तो यहांपर आप जो इसकी स्टेबलाइजेशन देखें इसकी फेस ट्रैकी देखें इसकी कलर टून चेक कर रहे हैं यहांपर जो आपको किस और स्विडियो को आसकते हैं जी मरत फोकस एक करें यहांपर जो रहे हैं इसके लकिरा ब में तोदी मार्क्राश कर दो हैं जाफ के उप् самого डियो कृटी में और फोकस मिरहां पर जाश्म नाइट में ot pad नाइट में 2 उन्डियो क्का टेस्क करें जहांपर जो इंडोर है À उन 160 करा थाफोकस जया बार बार जो हिल रहा था यहां पर नाइट कंदर तो इसका फोकस कहीं honir रहा था तो अजैनल यह है कि 4k आपका फोकस नही कहां होगा, आप क्या करेंगे common focus यूस करें, यह कर भी mining focus वह उसे की वीडियो के अफर और यहको जब एर बनाता है यह थोड़ी को लिए के göstre tini जुल नवर तो इस यह दिता की ञव्रो करें जी करते टैना ने पर इसनुग संपे में जो Hmmm इसके इलावा इसकी रूटेर्ट मिल जाती है और साथ में टछ सक्रीइड आपको मिल जाती जो इसका जो आई इसो है वह आप 25,000 तक तक लेकर जा सबस्टे है इसके इलावे इसके पिए 5 एपस डूरा आपको मिलती है यहां पर इस कैमरे के अंदर वाइफाई और बिलुटूथ मौझूद है और यहां पर यहां पर यहां पर यहां काफी लोग वेड कैमरा है आप इसे हैंड से बहुत अच्छे से ग्रिप कर सकते हैं यहां आप किसी लोग वेड वाली गिंबल के ओपर अच्छे से लगा सकते ह तो चलिए पांचे नमपर पर इस कैमरे की प्राइस की बात कर लेते हैं अगर आप इसे जो है नियू में बाय करना चाहते हैं तो आपको यह जो है आपको समझ आएगी आपने वाला कैमरा जो है बाय करना है या नहीं करना है इसकी क्वालिटी जाओ कैसी है और उन पिक्चर्स को आपने सोचल मीडिया पर यूज कर सकते हैं तो आज की वीडियो यही तक के लिए बाय